तो यहाँ पर आपके सामने कुछ क्वेश्चन शो हो रहे हैं जिनको मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही पढ़ूंगा। बायलैंग्वेज क्लास है भाई, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो दोनों क्वेश्चंस को पढ़ के मैं आपको सॉल्यूशन भी दूंगा, ध्यान से देखेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे और इसका सॉल्यूशन भी समझेंगे। तो यहाँ पर चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है Ohm's law is not applicable to, यानी ओम का नियम मान्य नहीं है। देखिए ओम का नियम आप सभी ने कभी ना कभी पढ़ा होगा, वही भाई V is directly proportional to I, यानी V बराबर I into R। तो यहाँ पर ऑप्शन ए कह रहा है हाई वोल्टेज, ऑप्शन बी कह रहा है हाई करंट और ऑप्शन सी कह रहा है डीसी परिपथ और ऑप्शन डी कह रहा है अर्धचालक यानी कि सेमीकंडक्टर। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ओम का नियम जो है बंद परिपथ के लिए होता है, तापमान दबाव स्थिर रहने पर वोल्टेज करंट के समान अनुपाती होता है। आइए समझते हैं इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पर सीधी सी बात है कि V समान अनुपाती I और V बराबर I और R, ये होता है ओम का नियम, जैसा कि आप सभी ने पढ़ा होगा। चलिए ठीक है, अब यहाँ पर मैं आपको एक और बात बताऊं कि ओम का नियम डीसी और एसी दोनों ही परिपथ के लिए मान्य होता है, चालक या फिर जो भी है बंद परिपथ में, तो ये आपने पढ़ रखा होगा। लेकिन यहाँ पर अब ऑप्शन के अनुसार थोड़ा इसको हम समझ लेते हैं। हाई वोल्टेज, भाई वोल्टेज तो वही है जो रहेगा, चाहे हाई हो चाहे लो हो, उससे क्या मतलब है। करंट भी वही है जो रहेगा, चाहे हाई हो या लो हो। और यहाँ पे डीसी परिपथ, डीसी का ऑप्शन आ गया ना हमारे पास, यानी डीसी के लिए भी वैलिड है। अब बचता है हमारे पास सेमीकंडक्टर। अर्धचालक का मतलब क्या, कभी धारा को प्रवाहित होने दे और कभी धारा को प्रवाहित ना होने दे। जब आपने अर्धचालक की प्रॉपर्टी पढ़ी होगी तो आपने एक्टिव और पैसिव के बारे में पढ़ा होगा। एक्टिव और पैसिव, एक्टिव और पैसिव मटेरियल, यानी कि सक्रिय पदार्थ और अक्रिय पदार्थ। तो ये जो होते हैं इनमें से जो अर्धचालक होते हैं वे सभी आपके जो हैं एक्टिव मटेरियल होते हैं, जो कि ओम के नियम को फॉलो नहीं करते, यानी कि वह ओम के नियम का पालन नहीं करते हैं। उनमें वोल्टेज के परिवर्तन होने पर करंट का परिवर्तन सीधे अनुपात में नहीं होता है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा अर्धचालक, यानी option D is a correct answer. केवल क्वेश्चन को रटने से नहीं होता, प्रत्येक क्वेश्चन के पीछे कॉन्सेप्ट को समझिए, क्या पूछना चाहता है वह, क्या जानना चाहता है वह, इस चीज को जब आप समझना शुरू कर देंगे तो सभी प्रकार के क्वेश्चन आपके जो है आसानी से हल हो जाएंगे। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में शो हो रहा है at what temperature the resistivity of mercury. सबसे पहली बात आपको यहां पर Option number A 270 kelvin, option number B 180 kelvin, option number C 4 kelvin और ऑप्शन नंबर डी 100 केल्विन। अब देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन में मरकरी की बात हुई है, पारे की बात हुई है। पारा liquid at room temperature, room temperature में कैसा होता है? तरल पदार्थ होता है। <clears throat> आप सभी को मैं बता दूं कि वो चीज आपको पढ़ना अनिवार्य है कि तापमान परिवर्तन पर किन-किन पदार्थ का जो है वो कैरेक्टरिस्टिक्स बदल जाता है। ये चीज आपको basic electricity में आपके किताब में मिलेगी, जो कि टेबल के रूप में गलनांक और उनका जो भी तापमान है, अक्रिय सक्रिय, वे सब लिखा होगा। तो यहाँ पर मरकरी जो है जब उसका 4 केल्विन तक उसे ले जाते हैं तो उसकी जो प्रतिरोधकता होती है वह शून्य हो जाती है। यह आपको याद रखना होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। Resistance of a wire is R ohm. The wire is stretched to double its length. Now the resistance in ohm is, यानी कि ये क्वेश्चन रजिस्टिविटी से लिया हुआ है। क्वेश्चन क्या कहता है कि एक वायर जिसका प्रतिरोध आर ओम है, इस वायर को खींचकर लंबा कर दिया गया, यानी कि दुगना कर दिया गया, डबल इट्स लेंथ, लंबाई के जितना पहले इसकी लंबाई थी, अब उसका प्रतिरोध क्या होगा। आप सभी ने रजिस्टिविटी का फॉर्मूला पढ़ा होगा, यानी कि आर बराबर rho L by A, R बराबर रो एल बाय ए, ये होता है रजिस्टिविटी का फॉर्मूला। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में केवल बता रहा है कि वायर को जो है खींचकर लंबा किया है। मान लीजिए पहले ये वायर थी, अब इसको हमने खींच करके दुगना कर दिया इसकी लंबाई को, हाँ भाई हो गया दुगना ये, यहाँ पर पहले ये एल था, अब ये टू एल हो गया। ध्यान देने वाली बात क्या है, जिस अनुपात से लंबाई बढ़ेगी, भाई एक रबड़ को हम खींचेंगे तो पतला भी तो हो जाएगा ना, जिस अनुपात से लंबाई बढ़ेगी उस अनुपात से एरिया भी तो घटेगा ना। तो यहाँ पर सीधा सा फॉर्मूला लिखना है, L बराबर 2 और एरिया बराबर वन बाय टू, आधा हो जाएगा, उसी अनुपात में कम होगा। तो यहाँ पर फॉर्मूले के अनुसार मैं यदि इसको लिख दूं तो टू बरा बटे में वन बाय टू, यानी कि ये दो इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा और आर बराबर 4 बच जाएगा, यानी कि अब जो हमारा प्रतिरोध होगा वो 4 गुना रह जाएगा। पहले क्या था आर, अब आंसर क्या होगा फोर आर. समझने का प्रयास करिए इसको, बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, यानी कि बी इज करेक्ट आंसर. जो क्वेश्चन कह रहा है उसको समझने का प्रयास करिए, ढूंढिए किस कॉन्सेप्ट से वो क्वेश्चन कहना चाह रहा है और उसको हल कीजिए।
अधिक क्वेश्चंस के अपडेट्स के लिए देखते रहिए टेक्निकल प्रिपरेशन।